मैं बहुत बिजी हूँ, सुबह जल्दी उठ ही नहीं पाता हूँ। मैं रात को बहुत देर तक काम करता हूँ, इसलिए सुबह जल्दी उठना पॉसिबल ही नहीं है। मैं घर के कामों में ही दिन भर बिजी रहती हूँ और इसलिए मैं वक्त ही नहीं निकाल पाती हूँ। ऐसे काफ़ी कारण लोगों के पास होते हैं सुबह जल्दी उठ के exercise नहीं करने के लिए। लेकिन मेरा ये मानना है कि exercise करना अर्जेंट काम नहीं है। जो अर्जेंट होता है उसे हम तुरंत उसके पीछे भागते हैं। अगर आपके बिजली के बिल की आखिरी डेट है, या फिर हो सकता है अगर अभी आपने बिजली का बिल नहीं भरा तो आपकी जो इलेक्ट्रिसिटी है कट हो जाएगी, आप उस वक्त भागते हुए जाएंगे, पैसे नहीं है तो किसी और से उधार लेंगे और इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे करेंगे, क्योंकि तुरंत उसका परिणाम है, उसका इम्पैक्ट है। लेकिन exercise का तुरंत इम्पैक्ट नहीं दिखता है और इसीलिए ज़्यादातर लोग इसे टालते हैं, बहाने देते हैं, काम में बिजी हूँ, मैं कर नहीं सकता हूँ, कल करूँगा, परसों करूँगा, इस तरह से कारण देके इसे टालते रहते हैं, क्योंकि आज के लिए ये ज़रूरी नहीं है। और फिर हॉस्पिटल्स में लाखों रुपए लगाना पड़ता है, बहुत सारी बीमारियां पीछे लग जाती है, वज़न बढ़ जाता है, हार्ट की प्रॉब्लम्स हो जाती है, काफ़ी तकलीफें होती है और फिर जाके रियलाइज़ होता है कि काश मैं रोज़ exercise कर पाता। तो इस वीडियो में ऐसे इंपॉर्टेंट दो चीज़ों के बारे में, दो कामों के बारे में मैं बताने वाला हूं, जो अगर आप करेंगे तो आपके लाखों रुपए बचेंगे। और इसीलिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे अंत तक देखिए, पूरा समझिए, क्योंकि ये वीडियो स्पेशली मैंने आप ही के लिए बनाया है। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे इस युट्यूब चैनल पर। क्या आप जानते हैं इंडिया में 30 टू 40 परसेंट यानी कि तीन में से एक इंसान हाइपरटेंशन, ब्लड प्रेशर बढ़ जाने की बीमारी, इससे पीड़ित है। exercise, व्यायाम आपको ब्लड प्रेशर बढ़ने से आपको बचाता है, आपका ब्लड प्रेशर जो बढ़ने की संभावना है उसे कम करता है। ये हो गया पहला फायदा exercise करने का। दूसरा exercise का फायदा होता है, इससे हार्ट अटैक की जो संभावना है वो कम हो जाती है। हार्ट अटैक के जोखिम से आपको exercise बचाता है, क्योंकि 25 से 28 परसेंट तक लोग हार्ट अटैक से पीड़ित होते हैं। तीसरा exercise का फायदा है, आपको डिप्रेशन से ये बचाता है। जब हम exercise करते हैं तो हमारे शरीर में एंडोर्फिन नाम का एक हार्मोन रिलीज होता है, जिसे हम कहते हैं हैप्पी हार्मोन। ये आपको हमेशा खुश रखता है, प्रसन्न रखने में मदद करता है। और इसीलिए अगर आप डिप्रेशन के शिकार हैं, आपके अंदर निगेटिविटी है, आप बुरे विचारों से पीड़ित है, तो ये आपको बचाने के लिए मदद करता है। व्यायाम करने का चौथा फायदा है, आपकी इम्यूनिटी को ये बूस्ट करता है और इसी वजह से काफ़ी बीमारियों से आपकी फाइट करने की जो शक्ति है वो बढ़ जाती है।
पांचवा इसका फ़ायदा है फ्लू, सर्दी, खांसी ऐसी जो एक्यूट बीमारियां हैं ये आपको जल्दी नहीं पकड़ती है क्योंकि आपकी इम्यूनिटी अच्छी रहती है। आप ये छोटी-छोटी बीमारियों को तुरंत फाइट कर सकते हैं। आपका बॉडी जो है, आपका शरीर जो है, ऐसी बीमारियों से फाइट करने की क्षमता उसकी बढ़ जाती है, इसीलिए ये बीमारियों से आप बच जाते हैं। छठा फ़ायदा इससे है आपके जो फेफड़े हैं, लंग्स की क्षमता बढ़ जाती है। आप जब दौड़ते हैं, आप जब भागते हैं, आप जब exercise करते हैं तो आपके लंग्स की कैपेसिटी बढ़ जाती है, इसलिए ये जो बीमारियां हैं जो लंग्स से रिलेटेड होती है वो भी कम हो जाती है। सातवां इसका फ़ायदा है आपका वेट कम हो जाता है। अगर आप ओबेज है, आपके शरीर में अगर एक्सेस चर्बी है तो वो exercise करने से कम हो जाती है और आपको काफ़ी स्फूर्तिला फील होता है। आठ नंबर का बेनिफिट है, अगर आप रेगुलर exercise करते हैं तो आपका जो डायबिटीज़ है, ब्लड शुगर है, वो भी कम हो जाता है और जिसकी वजह से मोटापा भी कम हो जाता है और आपको फ्रेश फील होने में इससे मदद मिलती है। नाइन्थ नंबर का बेनिफिट है आपके बोन्स स्ट्रांग और मजबूत हो जाते हैं। टेंथ नंबर का फायदा है आप कैंसर जैसी भयानक बीमारियों से भी exercise आपको बचाती है। एलेवेंथ नंबर का सबसे इंपॉर्टेंट इससे फायदा है आपके बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी आ जाती है, बढ़ जाती है और लचीलापन बढ़ने की वजह से आपके काम करने की क्षमता बढ़ जाती है। आप कोई भी काम तुरंत कर पाते हो, आपका इंटरेस्ट बढ़ जाता है, आपका हैप्पीनेस बढ़ जाता है, आपको काफ़ी अच्छा फील होने लगता है और इसीलिए exercise करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं ऐसे टिप्स के बारे में, ऐसी महत्वपूर्ण बातों के बारे में जिसकी वजह से आप exercise नहीं कर पाते हैं। काफ़ी लोग कहते हैं कि exercise करने के लिए हमको जिम जाना पड़ेगा और जिम जाने के लिए हमारे पास वक्त ही नहीं है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको exercise करने के लिए, व्यायाम करने के लिए जिम जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। पहली बात तो ये समझिए कि आपको डेली कम से कम 30 मिनट, 30 मिनट्स और 30 टू 45 मिनट्स तक की exercise करनी चाहिए। ये वक्त अगर आप निकालते हैं तो इस वक्त को आप अलग-अलग प्रकार से यूटिलाइज कर सकते हैं और exercise करके अपनी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ा के इससे ज़्यादा वक्त बचा सकते हैं। तो आपको जिम जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर पर ही कुछ एक्सरसाइजेस कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं आप घर पर? आप पुशअप कर सकते हैं, आप सूर्य नमस्कार कर सकते हैं, आप स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस सीख सकते हैं। काफ़ी यूट्यूब पर वीडियोस है, अगर आप लगा देंगे यूट्यूब पे स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस डालेंगे और सामने स्क्रीन रख के घर पर ही चालू करेंगे तो तुरंत ही आपका व्यायाम शुरू हो जाएगा, आपकी exercise शुरू हो जाएगी। लेकिन ज़रूरत है कारण को छोड़ के क्यों करना है ये समझ के वो करना शुरू करना पड़ेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट टिप मैं जो आपको देना चाहता हूं वो है दिन भर मूवमेंट करते रहिए। आप जो भी काम करते हैं, अगर आप ऑफिस में बैठते हैं थोड़ी देर के लिए चेयर से उठ जाइए, थोड़ा पैदल चलिए। आपको अगर फ़ोन आता है, कॉल आता है, तो याद रखिए एक नियम बना लीजिए, जब भी कॉल आए आप जगह पे खड़े हो जाएंगे, बैठकर कॉल रिसीव मत कीजिए। और अगर आपके पास ऑफिस में जगह है तो आप चल भी सकते हैं। अगर आप टीवी देखते हैं तो रिमोट का यूज़ मत कीजिए, रिमोट की जगह पे खुद उठिए, टीवी के पास जाइए, वॉल्यूम कम कीजिए, वॉल्यूम बढ़ाना है वहाँ से वॉल्यूम बढ़ाइए। बैठे-बैठे रिलैक्स रहने की आदत को छोड़िए।
तीसरी टिप इंपॉर्टेंट आपके लिए यह है कि अगर आपको exercise की आदत नहीं है, धीरे धीरे शुरू करिए। पहले 10 मिनट 15 मिनट से शुरू कीजिए, वॉकिंग चालू कीजिए, हल्का exercise चालू कीजिए, स्ट्रेचिंग exercise चालू कीजिए, फिर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाइए। लेकिन इसे बहुत ही इंपॉर्टेंट समझिए, ये बहुत काम का है, आपके लिए हज़ारों लाखों रुपए बचाने वाली चीज़ है। क्योंकि आज अगर आप नहीं समझेंगे, आज अगर आप नहीं करेंगे, तो आगे चल के आपके हेल्थ के ऊपर, आपके शरीर के ऊपर इसका इम्पैक्ट हो सकता है और जो आपको हॉस्पिटल्स में लाखों रुपए खर्चा करा सकता है। और अगर अभी से आप ये शुरू करेंगे तो शायद ये पैसे भी आपके बचेंगे, आपकी एनर्जी बढ़ेगी और आपको खुद को भी अच्छा फील होना शुरू हो जाएगा। इसीलिए तुरंत आज से ही शुरू करिए। और एक इंपॉर्टेंट टिप मैं आपको बताना चाहता हूँ कि भरपूर पानी पीजिए, भरपूर पानी पीजिए। सो इन बातों को याद रखिए, ये बहुत ज़रूरी है। और इसीलिए इस तरह का टाइटल देके मैंने आपको ये वीडियो देखने के लिए कहा है, क्योंकि काफ़ी लोग, मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो के बाद exercise शुरू करें, पाँच मिनट दस मिनट। और मैं आपको पक्का वादे के साथ बता सकता हूँ, मैंने काफ़ी लोगों में ये चीज़ आजमा के देखी है, उनके एक्सपीरियंसेस मैंने सुने हैं। वो जब exercise करना शुरू कर देते हैं तो जितना काम अभी वो कर रहे हैं उससे ज़्यादा काम वो कर पाते हैं, क्योंकि exercise करने से आपके ब्रेन की सेल्स भी एक्टिवेट होती है, आपके बॉडी में एनर्जी लेवल बढ़ जाती है, आपका हैप्पीनेस बढ़ जाता है, आपका काम करने का जो फोकस है, जो क्षमता है, वो भी बढ़ जाती है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप आधा घंटा 45 मिनट तक exercise ज़रूर कीजिए, आपकी एनर्जी लेवल बढ़ेगी, आपकी ग्रास्पिंग बढ़ेगी। अगर आप काफ़ी पैसे बचाना चाहते हैं, अगर आप ज़िंदगी में सक्सेसफुल होना चाहते हैं, तो आज ही से exercise शुरू कीजिए। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो डॉक्टर टोंगसे होमिओपैथी इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और याद रखिए इस वीडियो को लाइक भी करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो। तो रोज़ exercise कीजिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।